किसान साथियों, अभी उत्तर भारत में जो ठंड है वो कडाके की पड़ रही है मलब हमने देखा है आम तोर पे जो श्याओं का तापमान है जो नूंतम तापमान है वो तीन डिगरी चाट डिगरी तक पहुँच रहा है अगर एक बार आपकी फसल के उपर लग गया तो आपकी फसल कुछी दिनों में ठंड के परभाव से बिलकुल खतम हो सकती है बिलकुल खराब हो सकती है और आपका बाजन हो गिर सकता है आपको काफी आर्थिक नुक्सान हो सकता है तो ऐसे में बहुत आसान स्विपाय हैं जिनको अगर आप लागू करेंगे तो उसके बाद आप उस पाले से बस सकते हैं, आपकी फसल है वो खराब होने से बस सकते हैं, आपकी फसल जुलसा रोग की चपेट में नहीं आएगी उसमें सबसे महत्पोन या सबसे पहला कदम जो आपको उठाना है आपको समय पे सिचाई जरूर करनी है, अगर आप अपने खेत में समय पे सिचाई करते हैं तब आपकी फसल है वो पाले से बसती है, छुलसा रोग है उससे बसती है, क्योंकि सिचाई करने के बाद जो खेत का जो तापमान है वो थोड़ा कंट्रोल हो जाता है जिससे पाड़ा सिधा आपके फसल को परभावित नहीं कर पाता सबसे पहला कदम आपका उठाना वो यह है कि समय रहते आप नीमित रुप से सिचाई करते रहे अपने खेत में अगर आप अपनी फसल के उपर सर्दियों में टनल बिचा देंगे एक पनी आपको लेनी है और उसको उस पनी से आपको अपनी फसल को ढख देना है आप अपनी खेत में छोड़ी छोड़ी टनल बिचाईएगा जिससे जो ठंड का या सर्दी का सीधा परकोप या परभाव है वो आपकी फसल के उपर नहीं पड़ेगा और तीसरा उपाय जो बहुत सामान्य उपाय जो आप आसानी से कर सकते हैं वो है आपको लकडी की राख लेनी है 10 से 12 किलो के आसपास आप राख लीजिए और परती एकड के हिसाब से उसके उपर छिड़काओ कर दीजिएगा जब आप देखेंगे कि जो राख है वो आपकी जो फसल है आलू की या फिर कोई भी अन्य सब्जियों की फसल है आपको इस बात का ज़रू ध्यानक ना है कि समय रहते काम कीजिएगा ये कदम उठाई है क्योंकि आने वाले कुछ दिनों तक ठंड का परभाव ऐसे ही रहेगा और जो तापमान है वो तीन-चाट डिगरी तक सामाने रात के समय में रहेगा जिससे आपकी फसल खराब होने की गुझाई सा उजज़ादा होगी लेकिन अगर आप ये तीन कदम उठाते हैं नीमित रूप से सिचाई करते हैं अपनी फसल को पन्नी से अगर ढख देते हैं और अगर पन्नी से ना ढख पाएं तो अपनी फसल के उपर आप राक कच्रिकाव करते हैं तब आपकी फसल खराब होने से बचेगी जुलसा रोग से बचेगी और आपको आर्थिक नुक्सान नहीं होगा हम आपको देते रहेंगे हमारा एक ही उदेशया है कि किसान साथि की फसल है वो खराब ना हो किसान साथियों की जो input cost जो खर्चा है वो कम हो पाए और किसान साथियों का उसका अच्छा मिल पाए और अच्छा दाम मिल पाए ताकि किसान साथी भी मुनाफ़ा कमा पाए ऐसी ऐसी वीडियों हम आपके बना के लेके आते रहेंगे ऐसी जानकारी हम आप तक पहुँचाते रहेंगे अधी जानकारी अगर आपको प्राप्त करनी है समय रहते आपको सबसीड के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है सरकारी और जनाओं के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है हमाशा जुड़ने के लिए धन्यवाद जय हिंद